नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आज अपने इस कार्यक्रम में हम पड़ताल करेंगे Karnataka में चले हाइपरबोला चुनाव प्रचार की। और हम सब जानते हैं कि चुनाव प्रचार थम गया है, अब जनता जाएगी वोट डालने और उसके बाद परिणाम सामने आएगा। सवाल बहुत सीधा सा है कि ये जो चुनाव प्रचार चला और जो जातिगत समीकरण Karnataka को बहुत खास और अलग बनाते हैं, इनके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। हम सब ने देखा कि Karnataka में भारतीय जनता पार्टी को चुनाव लड़वाने का काम किया देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। यूं तो वो हर चुनाव को अपने पर्सनल चुनाव के तौर पर लड़ते हैं, लेकिन Karnataka बहुत खास है और खास इसलिए है क्योंकि ये भारतीय जनता पार्टी के लिए गेटवे ऑफ साउथ है। और निश्चित तौर पर मोदी जी के साथ भाजपा के मुख्यमंत्रियों की पूरी टीम, उनके तमाम नेताओं की पूरी टीम रही, लेकिन इसमें खास दो चेहरे सामने आए, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और असम के हेमंत बिस्व शर्मा। खास तौर से योगी आदित्यनाथ पर जिस तरह से फोकस रहा, जिस तरह से उन्होंने धर्म का कार्ड, हिंदुत्व का कार्ड खेला और जनता जनार्दन जो सुनने आई थी रोड शोज में, उसे देखकर लग रहा था कि 2024 के बाद भारतीय जनता पार्टी के अब बड़ा चेहरा योगी आदित्यनाथ होंगे। लेकिन मोदी जी हैं तो वाकई मुमकिन है। मोदी जी का रिकॉर्ड तो पहले भी था, लेकिन इस बार तो उन्होंने सब कुछ छोड़कर 29 अप्रैल से ही, अगर खाली हम आंकड़ा लें तो 19 बड़ी जनसभाएं की, 6 रोड शोज। और आप देखिए कि इससे पहले वो कितनी बार आए, किस तरह से Karnataka फोकस में रहा, इस पर भी अलग से चर्चा हो चुकी है। और खास तौर से आप देखिए जिस तरह से उन्होंने माहौल को बदला, क्योंकि हम सब जानते हैं Karnataka में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बहुत बुरी तरह से भ्रष्टाचार में घिरी हुई थी, उसके आरोप लगे हुए थे। 40% कमीशन, जहां जहां मैं गई वहां वहां पर भी जनता, आम श्रमिक लोग, मजदूर, खेतीहर किसान, सारे लोग इसके बारे में बात कर रहे थे। और आप इसमें देखिए, मोदी जी ने बहुत सोची समझी रणनीति के तहत Karnataka की पूरी राजनीति का विमर्श ही बदल दिया। उन्होंने यह चुनाव अपने निजी चुनाव में तब्दील किया। हर जगह सिर्फ वह वह वह, यानी मोदी जी, मोदी जी और मोदी जी। तमाम मेगा रोड शोज हों या फिर करोड़ों रुपए खर्च करके फूलों की वर्षा, यह सब उन्हीं के ऊपर केंद्रित था। फिर आ गया बजरंग दल और उसके बाद केरल स्टोरी और उसके बाद Karnataka को भारत से अलग करने की एक जो गलत खबर उन्होंने चलाई, उसका प्रचार प्रसार। वहीं Karnataka में कांग्रेस का जो चुनाव प्रचार है उसका तरीका बिल्कुल अलग रहा। सभाएं उसने की, बड़ी बड़ी सभाएं की, छोटी सभाएं की, रोड शोज किए और इसके साथ साथ उसका शुरू से जोर रहा डोर टू डोर कैंपेन में। और अपने पूरे चुनाव प्रचार को कांग्रेस ने पूरी कोशिश की केंद्रित रखने की Karnataka में, चाहे प्रियंका गांधी हो, राहुल गांधी हो या फिर Karnataka की पूरी की पूरी टीम, वे सब सिर्फ और सिर्फ Karnataka के सवालों पर केंद्रित रहे। और एक बात और खास, कांग्रेस के अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे Karnataka से आते हैं, लिहाजा उन्होंने भी पूरी कोशिश की कि चुनाव को Karnataka पर केंद्रित रखा जाए, कन्नडिगा सभ्यता, कन्नडिगा मान पर केंद्रित रखा जाए और साथ ही साथ Karnataka के सबसे बड़े चेहरे बसवन्ना को बार बार याद किया कांग्रेस ने। और साथ ही देखिए जो 5 मंत्र कांग्रेस ने दिए, 5 वादे किए, जिसे लेकर राहुल गांधी भी लगातार लोगों से मिलते रहे। उन्होंने वादा किया कि कांग्रेस सरकार आती है तो Karnataka के लोगों को 200 यूनिट बिजली मुफ्त दी जाएगी, प्रत्येक महिला मुखिया को हर महीने 2000 रुपए देगी, अन्य भाग में 10 किलोग्राम अनाज देने का वादा किया गया, आंगनबाड़ी कर्मचारियों का वेतन बढ़ाकर 15,000 करने की बात की गई। और बहुत अहम बात, Karnataka भीषण बेरोजगारी से गुजर रहा है। इसे ध्यान में रखते हुए युवा निधि के तहत बेरोजगार स्नातकों को एक माह में 3,000 रुपए तथा डिप्लोमाधारी बेरोजगारों को 1,500 रुपए देने की बात की गई। और शक्ति योजना के तहत सभी महिलाओं को राज्य भर में KSRT और BMTC की जो बसें हैं उसमें निशुल्क यानी फ्री यात्रा की सुविधा दी जाएगी। यह सब कुछ पॉलिटिकल धरातल पर चल रहा है। इसका कितना असर पड़ेगा, मतदाता कहां वोट देंगे, इस पर बात अब तो होगी तभी जब परिणाम हमारे सामने आ जाएगा। आइए अब नजर दौड़ाते हैं Karnataka के नक्शे पर, उसके मैप पर। ध्यान से देखिए, यहाँ 31 जिले हैं। इन 31 जिलों में कैद है 224 विधानसभा सीटों का भविष्य। और इसमें से जिसे भी कांग्रेस हो, भाजपा हो, जनता दल सेकुलर हो, जो प्रमुख 3 दल हैं, उनमें से किसी को भी 113 सीटें मिलती हैं तो वह सरकार बनाएगी। Karnataka बहुत खास है, जैसा आपको नक्शे में दिखाई भी दे रहा है। यहाँ कोस्टल Karnataka है। ये जो कोस्टल Karnataka का पूरा इलाका है, उत्तर कन्नड़ा, उडुपी और दक्षिण कन्नड़ा। ये जो इलाका है यह अपने आप में बाकी Karnataka से बहुत अलग है। सिर्फ जियोग्राफी के हिसाब से नहीं, सिर्फ अर्थव्यवस्था के हिसाब से नहीं, बल्कि पॉपुलेशन के हिसाब से और निश्चित तौर पर राजनीति के हिसाब से यह इलाका भारतीय जनता पार्टी को राहत देने वाला इलाका है। इस कोस्टल Karnataka में तकरीबन 19 सीटें पड़ती हैं, 19 विधानसभा सीटें, जिनमें से 16 पर भारतीय जनता पार्टी ने अपना कब्जा जमाया था। इसकी खास बात है यहाँ पर ये जो पूरा बेल्ट है, कोस्टल बेल्ट, यहाँ पर जो सांप्रदायिक उन्माद है, जो हिंदू मुस्लिम तकरार है, उस पर पूरा का पूरा फोकस है। और यहाँ इस बार अगर ध्यान दीजिए, यहाँ पर जिस तरह के उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी ने उतारे हैं वे सीधे सीधे RSS background से हैं। हम सब जानते हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, बजरंग दल और बाकी सेनाएं जो यहाँ पर काम करती रही हैं, चाहे वो हिजाब का मामला हो, हलाल का मामला हो, उसकी बहुत ठोस पुख्ता ज़मीन तैयार की और यह ज़मीन बहुत लंबे समय से चल रही थी। यहाँ पर इस इलाके में मुसलमान आबादी काफ़ी है और यहाँ जो मुसलमान हैं वह आर्थिक रूप से काफ़ी संपन्न हैं। यहाँ पर गल्फ में तकरीबन हर दूसरे तीसरे घर के लोग हैं। और तो और यहाँ पर क्योंकि हम देख रहे हैं कि समुद्र वाला इलाका है, इस समुद्र वाले इलाके में नाव का मालिकाना बहुत लंबे समय से मुसलमानों के पास रहा है और जो उस पर काम करते रहे हैं वे हिंदू समाज के लोग रहे हैं। ये जो कॉन्फ्लिक्ट है, इस कॉन्फ्लिक्ट पर भारतीय जनता पार्टी ने लंबे समय तक काम किया है और उसकी वजह उसे चुनाव में दिखती रही है। लेकिन इस बार चुनाव में इसी इलाके में उस तरह का ध्रुवीकरण करने में भारतीय जनता पार्टी पिछले चुनाव की तुलना में कामयाब नहीं हो पाई है। ऐसा शुरुआती संकेत जो हैं कम से कम वे बता रहे हैं कि यहाँ पर पिछली बार जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी का बोलबाला था वैसा नहीं रहने वाला है। इसकी बहुत ठोस वजहें हैं कि जो वादा भारतीय जनता पार्टी ने किया था मछुआरों के अलग अलग सेक्शंस को, उसे पूरा नहीं किया, नाराजगी है और शायद बड़े पैमाने पे जो हिंदू मुसलमान डिवाइड की बात थी वह भी एक पीक पर पहुंच गया था। इसी तरह से एक इलाका है मुंबई Karnataka. मुंबई Karnataka यानी जो महाराष्ट्र से जुड़ा हुआ इलाका है उसे कहा जाता है मुंबई Karnataka. और दूसरा इलाका जो तेलंगाना से जुड़ा हुआ है उसे कहा जाता है हैदराबाद Karnataka. सेंट्रल Karnataka और दक्षिण Karnataka आप यहाँ देख सकते हैं।
इन तमाम इलाकों के बीच ये जो 6 इलाके हैं, इनका मिजाज बिल्कुल अलग है। और सबसे खास बात कि जो जातिगत समीकरण भी है इन इलाकों का, वह भी अलग अलग है। आइए अब बात करते हैं कर्नाटक के जातिगत समीकरणों के बारे में। कर्नाटक की खासियत है यहाँ का जातिगत समीकरण। यहाँ की जो राजनीति है वो दो जातियों के बीच घूमती है, लिंगायत और वोक्कलिगा। लिंगायत सबसे ज्यादा ताकतवर हैं। आबादी के हिसाब से, कर्नाटक की आबादी के हिसाब से 17% हैं। वो फैले पूरे कर्नाटक में हैं, लेकिन जो उनका बहुल इलाका है तकरीबन 50 विधायक सीधे सीधे इस समाज से जुड़े जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी के जो सीएम मुख्यमंत्री रहे बोम्मई, वो भी इसी समाज से आते थे। इससे पहले येदियुरप्पा भी इसी समाज से आते थे। इनके अलावा कई अन्य वरिष्ठ नेता भी इस समाज से आते हैं। और इस समय जब हम चर्चा कर रहे हैं इन चुनाव में, जगदीश शेट्टर जो लिंगायत समाज के एक बहुत प्रमुख नेता हैं, जिनका प्रभाव तकरीबन 6-7 जिलों में माना जाता है, वे भारतीय जनता पार्टी से मोह भंग करके कांग्रेस में शामिल हुए। और इसके बाद से जो स्पेकुलेशन है वह यह रहा कि लिंगायत जो बहुत ठोस वजहों से कांग्रेस से दूर गए, कभी कांग्रेस के पास नहीं रहे, वे वापस उसमें से एक हिस्सा वापस कांग्रेस के पास आ सकता है। आइए ध्यान से देखते हैं इस नक्शे पे कि कौन से इलाके हैं जहां पर लिंगायत दबदबा है, जहां पर चुनावी समीकरण को लिंगायत समाज प्रभावित करता है। लिंगायत अगड़ी जाति है। अगर ध्यान से देखिए तो जो इलाके आते हैं उसमें बीदर, गुलबर्गा, धारवाड़, विजयपुरा, हेवारी, गडग, उत्तर कन्नड़ शामिल है। ये सारे जो इलाके हैं, बेलारी तक अगर आप देखिए, यहाँ पर खास तौर से ये पूरा इलाका, यहाँ पर जिस तरह का समीकरण है, जातिगत समीकरण है, उसमें पहली बार कई दशकों के बाद कांग्रेस को कुछ सीटें मिलने की उम्मीद है। और आप देखिए कि जिस तरह से जगदीश शेट्टर ने खुलकर बोला, और शायद यह बात नीचे तक जहां जहां मैं खुद गई हूं उन इलाकों में भी जो लिंगायत समाज के लोग हैं उनमें बीजेपी को लेकर खासी नाराजगी दिखाई दी। एक जो बहुत खास बात है कि येदियुरप्पा जो सबसे बड़े नेता माने जाते हैं लिंगायत समाज के, वे जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी से उनका मोहभंग हुआ, उनको दरकिनार किया गया, उसके बाद उनके बेटे तक को सही सीट देने में आनाकानी की गई, उसने बड़े पैमाने पर नीचे संदेश पहुंचाया कि लिंगायत का अपमान हो रहा है। और ठीक इसी बीच हमने देखा कि शेट्टर कांग्रेस में शामिल होते हैं।
यानी शेट्टर का असर जिन जिन विधानसभाओं में होगा वह कांग्रेस के लिए फायदेमंद होगा। जिन इलाकों में मैं भी गई वहां पर भी लिंगायत समाज की नाराजगी भारतीय जनता पार्टी से बहुत वोकल थी। वे खुलकर बोल रहे थे कि इस समाज को नजरअंदाज किया। सिर्फ इतना ही नहीं, यहां तक लोगों ने कहा कि दरअसल भारतीय जनता पार्टी Karnataka के जो जातिगत समीकरण हैं उसमें तब्दीली करना चाहती है, उसमें बहुत बड़े पैमाने पर फेरबदल करना चाहती है और लिंगायत और वोक्कलिगा की जो डोमिनेंस है उसे तोड़कर ब्राह्मणों का डोमिनेंस लाना चाहती है, जिस पर हम बाद में बात करेंगे। अब आइए चलते हैं दूसरे जातिगत समूहकरण को टटोलने के लिए, वह है वोक्कलिगा। करीब 15% आबादी इस समाज से आती है Karnataka में और यह जनता दल सेकुलर यानी देवगौड़ा और कुमार स्वामी का ठोस आधार है उनकी पार्टी का। यह इलाका अगर आप ध्यान से देखिए तो हसन है, टमकूर है, मांड्या है, मैसूर है और चामराजनगर है। ये इलाके प्रमुखता से वोक्कलिगा बहुल इलाके हैं। अगर लिंगायत और वोक्कलिगा को आप जोड़ दीजिए तो 140 सीटें, जी हाँ 140 सीटों पर इनका दबदबा है, ये निर्धारित करते हैं। इसके बाद नाम आता है मुसलमानों का। मुसलमानों की आबादी Karnataka में तकरीबन 15% है और कोस्टल Karnataka, जिसका जिक्र मैंने पहले किया, इन इलाकों में इसकी आबादी सबसे ज़्यादा केंद्रित है। वैसे वे सब जगह हैं। दक्षिण कन्नड़ा का मुख्यालय है मैंगलोर, उत्तर कन्नड़ा का मुख्यालय है कारवार, उडुपी। ये तीन इलाके अगर आप देखिए, उत्तर कन्नड़ा, दक्षिण कन्नड़ा और उडुपी, इन तीन इलाकों में संपदा है, नेचुरल रिसोर्सेज हैं और यही सबसे ज़्यादा सांप्रदायिक तनाव और दबंगई है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, बजरंग दल और अनगिनत घटनाएं इस पूरे इलाके में हुई हैं। यह इलाका इस बार भी लगातार सुर्खियों में बना हुआ है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने बड़े पैमाने पर प्रयोग किया है, पुरानी सीटों को चेंज किया है, यानी नए चेहरे पेश किए हैं और नए चेहरे बहुत ठोस रूप से उग्र हिंदुत्व के चेहरे हैं और उसमें ब्राह्मण कार्ड भी बहुत बड़े पैमाने पर खेला गया है। इसके बाद आता है बहुत ही अहम जातिगत समूह कुर्बा, जिसका नेतृत्व करते हैं सिद्धारमैया, कांग्रेस के जो सीएम रहे हैं, मुख्यमंत्री रहे हैं और इस बार भी कांग्रेस का सबसे बड़ा चेहरा है। 8% वोट हैं। भारतीय जनता पार्टी के भी ईश्वरप्पा रहे हैं इसी समाज से, लेकिन न उन्हें टिकट दिया गया न उनके बेटे को टिकट दिया गया, इसलिए कुर्बा समाज भारतीय जनता पार्टी से खासा नाराज चल रहा है। हालांकि अंत में मुसलमानों के खिलाफ नफरत के लिए ईश्वरप्पा को उतारा गया था, लेकिन सिद्धारमैया कुर्बा समाज को काफी मजबूती से पकड़े हुए दिखाई दे रहे हैं।
अब आते हैं हम बेड़ा यानी नायक समाज में। करीब 7-8% इनकी आबादी है Karnataka में। यह एसटी यानी आदिवासी समाज में आते हैं। और अगर आप ध्यान से देखिए तो ये चित्रदुर्गा, इसके साथ थोड़ा हिस्सा बेलारी का है और रायचूर में भी इनकी संख्या थोड़ी बहुत मिलती है। वैसे अलग अलग इलाकों में भी ये पाए जाते हैं। और इसके बाद कोली कब्बालिग्गा, 5% अधिक लोग हैं ये। दरअसल ये 5% मछुआरा समाज है। यह सारा दक्षिण Karnataka से जुड़ा हुआ इलाका है। दक्षिण कन्नड़ा में इन्हें बेस्टा नाम से बुलाया जाता है और इस समाज में भारतीय जनता पार्टी ने बहुत सक्रिय सघन काम किया है और इन्हें अपने फोल्ड में रखा हुआ है। अब इसके बाद दलित समाज, 22% आबादी है Karnataka में दलित समाज की। और दलित समाज का जो ग्राफ है वह बहुत दिलचस्प है, इसे ध्यान से सुनिए। इसमें मादिगा आते हैं। मादिगा की आबादी सबसे अधिक है और इन्हें लेफ्ट हैंड कहते हैं, यानी वह हाथ जिसे छुआ नहीं जाता, यानी अनटचेबल। और होलिया यानी राइट हैंड, जिससे आते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, जो अछूत समाज से नहीं यानी टचेबल कैटेगरी में आते हैं, जिनके साथ व्यवहार होता है। इनकी संख्या कम है, लेकिन Karnataka की राजनीति में होलिया समाज बहुत ताकतवर रहा है और मल्लिकार्जुन खड़गे उसका जीता जागता नमूना है, उनका चेहरा है सबसे बड़ा। और इसके अलावा एक और समाज है लंबानी समाज, जो पूरी तरह से टचेबल है और यह समाज सिर्फ Karnataka में ही दलित समाज में या एससी समाज में आता है। बाकी चाहे आप महाराष्ट्र ले लें, तेलंगाना ले लें, आंध्र प्रदेश ले लें, इन तमाम राज्यों में यह आदिवासी समाज में आते हैं। और लंबानी अभी तक Karnataka में भारतीय जनता पार्टी के पास रहे हैं, लेकिन इस बार वे परेशान हैं, नाराज हैं भारतीय जनता पार्टी से। और इसकी ठोस वजह है कि जिस तरह की रिजर्वेशन के भीतर रिजर्वेशन की कोशिश भाजपा ने की, उसमें लंबानी समाज को उसका हक नहीं मिला। हमने बात की सीतारमैया की, हमने बात की उनके समाज की, और सीतारमैया ने जो प्रयोग किया Karnataka में वह बहुत खास है। अहिंदा करके उन्होंने एक प्लेटफॉर्म बनाया जिसमें अल्प पक्षेतु यानी माइनॉरिटीज, हिंदुत्वारू यानी बैकवर्ड क्लास और दलित यानी एससी समाज के लोगों का एक उन्होंने पूरा समीकरण बनाया। इसके बाद अगर हम ब्राह्मणों की बात ना करें तो Karnataka की बात पूरी नहीं होती।
Karnataka में 3% से भी कम है ब्राह्मण समाज के लोग, ब्राह्मण समाज की आबादी, लेकिन politics में और बाकी तमाम जगहों पर इनका डोमिनेंस, इनका प्रतिनिधित्व काफ़ी बड़ी संख्या में है। और भारतीय जनता पार्टी ने बड़े पैमाने पर ब्राह्मणों पर जोर दिया है। पूरी की पूरी कमान BL संतोष और प्रहलाद जोशी के पास है और युवाओं में तेजस्वी सूर्या सहित अनगिनत लोग हैं जो उसके उग्र हिंदुत्व के प्रचार प्रसार को चला रहे हैं। आखिर में एक दो टूक बात, भारतीय जनता पार्टी ने बहुत सोच समझकर यह रिस्क उठाया है। यह रिस्क है लिंगायत और वोक्कालिगा के बीच जो Karnataka की राजनीति रही है, उससे जुड़ा जो कन्नड़ गर्व रहा है, प्राइड रहा है, उसे चुनौती दी है। और शायद अगर वह इसमें सफल रहती है तो जो क्षेत्रीय क्षत्रप हैं, जो बहुत मजबूत लीडर्स रहे हैं Karnataka के, उनका प्रभाव खत्म होगा। और जिस तरह से हमने बाकी उत्तर भारत के राज्यों में देखा, जहां पर उत्तर प्रदेश में पूरा जो यादव मूवमेंट था वह समाप्त हुआ, हरियाणा में जाट मूवमेंट पूरा का पूरा जो एसर्शन था वहां पर नॉन जाट को मुख्यमंत्री बनाया, झारखंड जैसे आदिवासी बहुल इलाके में नॉन आदिवासी को मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी पहले बना चुकी है। ठीक उसी पैटर्न पर Karnataka में भारतीय जनता पार्टी सोच समझकर यह जोखिम उठाते हुए नजर आ रही है। अब देखना यह होगा कि चुनाव परिणाम कन्नड़ सभ्यता, बसवन्ना की पूरी संस्कृति, साझी संस्कृति की तरफ रहता है या भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर अपने इस प्रयोग में सफल होती है।